हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome to one day exam target. आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल 1DayExamTarget पर। जैसा कि आप सभी को पता है, एनसीईआरटी की क्लासेस कंटिन्यू चल रही हैं आपके अपने चैनल 1DayExamTarget पर, जिसमें हमारा टारगेट है तो पूरे 3000 क्वेश्चंस का। और ये 3000 क्वेश्चन 6 से लेकर के 8 तक की बुक से हम कवर कर रहे हैं। और आज की क्वेश्चन की जो श्रृंखला है वो सभी आपकी बायोलॉजी से रिलेटेड है, जीव विज्ञान से रिलेटेड है और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का कलेक्शन आपको इस पूरे वीडियो में देखने को मिलेगा। तो शुरू से लास्ट तक वीडियो के साथ बने रहिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के आज के अपने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। और आप सभी लोग ये देखेंगे पूरे क्वेश्चन को करने के बाद कि एकदम से यूनिक और डिफरेंट क्वेश्चन का कलेक्शन आप यहाँ पर देख रहे हैं और सीख रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर है, मानव शरीर का कौन सा अंग इंसुलिन पैदा करता है? मानव शरीर का कौन सा अंग है जो इंसुलिन पैदा करता है? तो विकल्प आपका कौन सा सही होगा? चलिए ऑप्शन यहाँ पर हमारा है यकृत है, अग्नाशय है, तिल्ली है या पित्ताशय है। ऑप्शन कौन सा सही होगा? तो विकल्प यहाँ पर हमारा बी सही हो जाता है, अग्नाशय, पैंक्रियाज। मानव शरीर में इंसुलिन अग्नाशय में स्थित लैंगरहैंस की दीपिकाओं की बीटा कोशिकाओं के द्वारा उत्पन्न होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट मैंने आपको बताया है। जो इंसुलिन होता है अग्नाशय से तो, से तो निकलता ही है, लेकिन अग्नाशय में भी किससे निकलता है? तो लैंगरहैंस, ये वैज्ञानिक के नाम पर इस, ये नाम रखा गया लैंगरहैंस की दीपिकाएं, आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस। तो इन दीपिकाओं की बीटा कोशिकाओं के द्वारा ये उत्पन्न होता है इंसुलिन। ध्यान दीजिएगा, ये आप लाइन याद रखिएगा, ठीक है। अग्नाशय तो याद ही रखना, साथ साथ में अग्नाशय में लैंगरहैंस की दीपिकाओं के द्वारा और वो भी बीटा सेल्स के द्वारा ये उत्पन्न होता है। इंसुलिन है क्या? इंसुलिन एक हार्मोन है। क्या है? इंसुलिन हार्मोन है। ये मानव शरीर में क्या काम करता है? तो ये मानव शरीर में रुधिर में, मानव शरीर के रुधिर में शर्करा को नियंत्रित करता है, ग्लूकोज को ये नियंत्रित करता है। अच्छा, इसकी कमी से कौन सा रोग होता है? इसकी कमी से रोग होता है मधुमेह, डायबिटीज, ठीक है। और एक क्वेश्चन पूछा जाता है, ये जो अग्नाशय है ये कैसी ग्रंथि है? तो आपका उत्तर होगा ये मिश्रित ग्रंथि है, ठीक है। मिश्रित क्यों कही जाती है? अंतःस्रावी और बाह्यस्रावी दोनों है। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर है, और जितने साथ साथ में पॉइंट बताते चलते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, उससे same to same question exam में पूछे गए होते हैं, वही पॉइंट हम आपको बताते हैं। तो एक बार जितने भी स्टूडेंट वीडियो को देख रहे हैं फटाफट से वीडियो को करेंगे लाइक और नए स्टूडेंट चैनल को करेंगे सब्सक्राइब, जिससे कि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं आप सभी तक नोटिफिकेशन जाए और कोई भी क्लास आप लोग मिस ना करें। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अंग अप्रयुक्त या क्षतिग्रस्त बिंबाणु को हटाने में सक्षम है? क्षतिग्रस्त बिंबाणु को हटाने में कौन सा अंग सक्षम है? ऑप्शन यहाँ पर हमारा सी सही हो जाता है, ऑप्शन सी तिल्ली या प्लीहा इसे कहते हैं, स्प्लीन। ये मानव उदर में, मानव उदर में स्थित एक अंग है जो रक्त का संचित भंडार रखने के साथ साथ ये रक्त का भंडार रखता है, इसके साथ साथ जो क्षतिग्रस्त लाल रक्त कोशिकाएं हैं उसको नष्ट करने या हटाने का कार्य करता है। इसीलिए इसे आरबीसी की कब्रगाह, रेड ब्लड कार्पसल्स की कब्रगाह कहा जाता है। ये क्वेश्चन खूब पूछा गया है। आरबीसी का कब्रगाह किसे कहते हैं? तो आपका उत्तर होगा तिल्ली, प्लीहा। ठीक, क्यों कब्रगाह कहा जाता है? ये लाल रक्त कोशिकाओं को हटाने का या नष्ट करने का कार्य करता है। ठीक है, चलेंगे अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है महाधमनी। क्वेश्चन है महाधमनी फिल इन द ब्लैंक के शीर्ष पर शुरू होती है, दायां निलय, बायां निलय या दायां अलिंद या बायां अलिंद। ऑप्शन यहाँ पर हमारा बी सही हो जाता है, बायां निलय। महाधमनी का प्रारंभ बाएं निलय से होता है और इसके द्वारा पूरे शरीर में ऑक्सीजन मिश्रित रक्त का संचरण होता है। अब ये ध्यान दीजिएगा, महाधमनी से, महाधमनी में ऑक्सीजन मिश्रित यानी कि इसमें ऑक्सीजन मिक्स हुआ रक्त रहता है और ऐसा रक्त जिसमें ऑक्सीजन मिला हुआ होता है उसे हम कहते हैं शुद्ध रक्त। ठीक है, अशुद्ध रक्त किसे कहते हैं? जिसमें ऑक्सीजन नहीं होता है। ठीक है, और आपको बता दें ये शरीर की सबसे बड़ी धमनी है। इसका जो व्यास होता है लगभग तीन सेंटीमीटर होता है। यह शरीर की सबसे बड़ी धमनी है, ध्यान दीजिएगा। और इस धमनी के उद्गम वाले भाग के छिद्र पर ट्राइकस्पिड वाल्व पाया जाता है। ट्राइकस्पिड तीन तरह से ये घिरा हुआ होता है, तो ट्राइकस्पिड वॉल्व्स पाया जाता है। ठीक है, ये ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन पूछा गया। फिल इन द ब्लैंक है। फिर क्वेश्चन है ने अधिग्रहित चरित्र की विरासत के सिद्धांत को प्रतिपादित किया।
Jean Baptiste Lamarck, August Weismann, Gregor John Mendel या चार्ल्स डार्विन। ऑप्शन यहाँ पर हमारा ए सही होता है, जीन बैप्टिस्ट लैमार्क। तो जीन बैप्टिस्ट डी लैमार्क ने 1809 में अधिग्रहित चरित्र की विरासत यानी कि उपार्जित लक्षणों की वंशागति, यानी कि जो लक्षण हमें मिलते हैं उसकी आगे वंशागति, मतलब यानी कि अगली पीढ़ी में भी वो लक्षण हमें दर पीढ़ी मिलते जाते हैं। तो इस सिद्धांत का प्रतिपादन किया है लैमार्क ने। और ग्रेगर जॉन मेंडल ने आनुवांशिकी का सिद्धांत प्रस्तुत किया और चार्ल्स डार्विन को जैविक विकास के सिद्धांत का प्रतिपादक माना जाता है। ठीक है, डार्विन को जैव विकास के सिद्धांत का प्रतिपादन करने के लिए इन, इन्हें जाना जाता है, ये भी जानते रहिए। योग्यतम की उत्तरजीविता ये किसने दिया? चार्ल्स डार्विन ने ही दिया है। अगले क्वेश्चन पर हम चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर है। क्वेश्चन है, पेड़ पौधों में निषेचन के बाद अंडाशय में, अंडाशय फिल इन द ब्लैंक में परिवर्तित होता है। अंडाशय किसमें परिवर्तित होता है? बीज में, पुष्प केसर में, जायांग में या फल में? ऑप्शन कौन सा सही होगा? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विकल्प आपका डी सही हो जाता है, फल में ये परिवर्तित हो जाता है। पेड़ पौधों में निषेचन के बाद जो अंडाशय होता है यहाँ पर, ये फल में परिवर्तित हो जाता है, फल में परिवर्तित हो जाता है। और जो बीजांड होता है, अंदर का जो बीजांड होता है वो उसमें बीजों का निर्माण होता है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पर चलेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, पौधों में पानी और पोषक तत्वों के परिवहन के लिए संवहनी ऊतक को क्या कहा जाता है? फ्लोएम या कोलेनकाइमा, जाइलम या स्क्लेरेन्काइमा कहते हैं। ऑप्शन यहाँ पर हमारा सी सही हो जाता है, जाइलम। पौधों में पानी और पोषक तत्वों के परिवहन के लिए जाइलम और भोजन के परिवहन के लिए कौन सी संवहनी ऊतक होते हैं? तो भोजन के लिए फ्लोएम होता है और जल खनिज लवण के लिए क्या होता है? जाइलम होता है। तो विकल्प यहाँ पर आपका सी सही हो जाता है। और जाइलम एक जटिल स्थायी ऊतक है, ये जानते रहिए, जो संवहन बंडल के अंदर पाया जाता है। जाइलम जल के संवहन में मुख्य भूमिका निभाता है और पौधों में पोषक तत्वों का परिवहन जो होता है, पोषक तत्वों या खनिज लवण का जो परिवहन होता है, यानी कि जो भी द्रव वाली चीज़ें, जैसे पेड़ पौधे, यहाँ पर देखिए जाइलम के द्वारा जल अवशोषित किया जाता है, खनिज लवण अवशोषित करके ये पौधों के विभिन्न भागों में पहुंचाया जाता है। लेकिन जो पत्तियां भोजन बनाती हैं उस भोजन को फ्लोएम नलिकाओं के द्वारा विभिन्न भागों में पहुंचाया जाता है। उम्मीद है कि आपको बहुत ही अच्छे तरीके से क्लियर हो चुका होगा। ठीक है, तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, निम्नलिखित विकल्पों में से पुनरुत्पादक बीज उत्पादक पौधे का नाम आपको बताना है।
पुनरुत्पादक बीज, यानी कि उसी से आप, उस पौधे से आप बीज भी उत्पन्न कर सकते हैं। गेंदा है, गेंदे में क्या लगाया जाता है? बीज लगता है। ब्रेड मोल्ड, अदरक, ले ऑप्शन यहाँ पर आपका सी सही हो जाता है, आलू। केवल आलू है जो पुनरुत्पादक बीज पौधा है, पुनरुत्पादक बीज ये पौधा है ये, ठीक है। आलू, आलू को काट करके ही जमीन में लगा दिया जाता है तो फिर उससे एक नया पौधा उत्पन्न होता है। हमारा अगला क्वेश्चन आप सभी के लिए है, खून में कुछ कोशिकाओं की उपस्थिति के कारण रक्त के थक्के का गठन होता है, इन कोशिकाओं को क्या कहा जाता है? ऑप्शन हमारा है यहाँ पर देखिए, एरिथ्रोसाइट्स होगा, लिम्फोसाइट्स, मोनोसाइट्स या थ्रोम्बोसाइट्स। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, बस आपको थोड़ा सा दिमाग दौड़ाना है। तो विकल्प यहाँ पर आपका डी सही हो जाता है, थ्रोम्बोसाइट्स, ठीक है, थ्रोम्बोसाइट्स। थ्रोम्बोसाइट्स या जिसे आप प्लेटलेट्स कहते हैं, प्लेटलेट्स, प्लेटलेट्स या थ्रोम्बोसाइट केवल स्तनियों में यानी कि मनुष्य के रुधिर में पाई जाने वाली कोशिकाएं हैं। ये गोल होती हैं, अंडाकार होती हैं, प्लेट के आकार की होती हैं और केंद्रक विहीन होती है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है, केंद्रक विहीन होती हैं, इसमें केंद्रक नहीं पाया जाता। इसका मुख्य कार्य क्या है? रुधिर थक्का जमने में सहायता करना। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रुधिर का थक्का जमने में रुधिर प्लेटलेट्स या ये जो थ्रोम्बोसाइट्स होती हैं वो हेल्प करती हैं। चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आप सभी के लिए क्वेश्चन है, जीवित प्राणियों में निषेचन के दौरान नर और मादा गैमीट का संलयन एक कोशिका बनाने के लिए होता है जिसे कहते हैं, यानी कि नर और मादा जो गैमीट होता है, मेल गैमीट, मेल गैमीट और जो फीमेल गैमीट होता है वो जो मिलता है उसे क्या कहते हैं? युग्मनज, भ्रूण, डिंब या शुक्राणु कहते हैं। ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही हो जाता है ए, युग्मनज कहते हैं, यानी कि जायगोट कहते हैं। युग्मनज ये जब मेल गैमीट और फीमेल गैमीट मिलते हैं तो जायगोट का निर्माण होता है, फिर आगे भ्रूण वगैरह बनते हैं इससे। तो मनुष्यों में निषेचन की क्रिया कहाँ पर होती है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो निषेचन की प्रक्रिया इस तरीके से यहाँ पर जा करके ये फैलोपियन ट्यूब होता है, यहाँ पर निषेचन की प्रक्रिया, यहाँ पर एक एग होता है, फिर इधर से स्पर्म स्पर्म जाता है और फिर दोनों यहाँ पर संलयित होते हैं, मिलते हैं और यहीं पर होती है निषेचन की प्रक्रिया, ठीक है।
और आपको बता दें, फिर उसके बाद आगे जब दोनों मिलते हैं तो ये बनाते हैं जायगोट। जायगोट मिलते हैं, फिर उसके बाद आगे की प्रोसेस होती है, फिर भ्रूण वगैरह का निर्माण होता है। जब यहाँ पर और आगे ये कोशिका जैसे एक से दो फिर आगे बढ़ती जाती है तो आगे ये प्रोसेस होती है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि ये निषेचन की प्रक्रिया कहाँ पर संपन्न होती है, तो आपका उत्तर होगा फैलोपियन ट्यूब। क्या बोल रहे हैं? फैलोपियन, फैलोपियन ट्यूब, ठीक, फैलोपियन नलिका। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, आराम करने वाले व्यक्ति की नाड़ी की दर आमतौर पर प्रति मिनट कितने धड़कन के बीच होती है? फिल इन द ब्लैंक, चलिए लगा दीजिए। विकल्प आप सभी के सामने, तो आपको जल्दी से बताना है कौन सा ऑप्शन यहाँ पर होगा सही। ऑप्शन यहाँ पर हमारा बी सही हो जाता है, साठ और पचहत्तर के बीच होती है। तो हृदय के जो निलय होते हैं, विशेषकर बाएँ निलय के संकुचन से ही रुधिर शरीर की धमनियों में झटके के साथ आगे बार-बार बढ़ता है, जिससे धमनियों में कंपन होता है, स्पंदन होता है। जिन स्थानों पर धमनियां किसी कड़े भाग जैसे हड्डियों के ऊपर से होकर के निकलती हैं, तो ऐसे स्थानों पर धमनियों के कंपन को आसानी से आप अनुभव कर सकते हैं। इसलिए देखिए, छू करके हड्डियों को, नाड़ियों को छू करके पहचाना जाता है, तो जिसे हम नाड़ी कहते हैं। आराम करने वाले व्यक्ति की नाड़ी की दर आमतौर पर प्रति मिनट कितनी होती है? साठ और पचहत्तर के बीच होती है। क्लियर है? चलिए अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, एक वयस्क इंसान सामान्य रूप से 24 घंटे में एक से फिल इन द ब्लैंक कितने मूत्र विसर्जित करता है? एक लीटर से कितने लीटर 24 घंटे में लगभग? ऑप्शन यहाँ पर हमारा डी सही हो जाता है, एक दशमलव आठ लीटर। एक सामान्य वयस्क मानव सामान्य रूप से 24 घंटे में लगभग डेढ़ से डेढ़ से एक दशमलव आठ लीटर मूत्र का विसर्जन करता है। और आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है मूत्र का जो कॉम्पोजिशन होता है, तो मूत्र में सामान्यतः 95% तक जल होता है, 2% इसमें लवण होता है और 2.5% यूरिया और 0.3% यूरिक अम्ल होते हैं। इसके अलावा एक इम्पॉर्टेंट चीज़ पूछा जाता है, इसमें क्रेटिनिन, क्रेटिनिन और अमोनिया भी पाया जाता है। अच्छा, मूत्र का रंग पीला किस वजह से होता है? मूत्र का रंग जो पीला होता है ये किस वजह से होता है? आपको हमने एस सी ई आर टी में पढ़ाया है कक्षा छः की जब बुक चल रही थी तब, और आपको अगर याद होगा तो आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे। बहुत ही आसान सा है और ये क्वेश्चन खूब पूछा जाता है, मूत्र का रंग पीला किसकी वजह से होता है? चलिए कमेंट सेक्शन में कमेंट करके फटाफट से बताइए। हम आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, उन्नीस सौ तिरालीस में विटामिन के के आविष्कार के लिए किसको नोबेल पुरस्कार दिया गया था? विटामिन की, विटामिन के के आविष्कार के लिए ऑप्शन यहाँ पर हमारा कौन सा सही होगा? चलिए, बहुत बढ़िया विकल्प आपका बी सही हो जाता है, इजी एंड डैम को। इजी एंड डैम, इनका नाम डोइजी है, ठीक है, डोइजी, डोइजी, और पूरा नाम है एडवर्ड एडिलीवर्ट डोइजी। एडवर्ड एडिलीवर्ट लिख देते हैं, एडवर्ड एडिलीवर्ट डोइजी ये एक अमेरिकी जैव रसायनज्ञ हैं। वर्ष उन्नीस में इन्हें डेनमार्क के बायोकेमिस्ट या फिजियोलॉजिस्ट हेनरिक डैम के साथ विटामिन के और उसकी रासायनिक संरचना की खोज के लिए फिजियोलॉजी या मेडिसिन में प्रसिद्ध नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है आपके लिए। और विटामिन के का क्या काम है? विटामिन के का क्या काम है? विटामिन के रक्त का थक्का बनाने में सहायक विटामिन है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। क्लियर है? उम्मीद है कि आप हमारा अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर में श्रोणी कंकाल का आकार क्या होता है? श्रोणी कंकाल का आकार आपको बताना है। ऑप्शन यहाँ पर कौन सा सही होगा? वर्ग है, त्रिकोण, आयत या षट्भुज। ऑप्शन यहाँ पर बी सही हो जाता है हमारा, ऑप्शन बी त्रिकोण है। मानव शरीर में श्रोणी कंकाल का आकार त्रिकोण होता है। श्रोणी मेखला पैरों की अस्थियों को अपने से जोड़ने के लिए संधि स्थान प्रदान करती है या अंदर के अंगों को सुरक्षा प्रदान करती है। श्रोणी मेखला तीन प्रकार की अस्थियों से मिलकर के बनी होती है। ये तीनों अस्थियां कौन सी हैं? इलियम है, इशियम है और प्यूबिस है। तीन अस्थियां हैं। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पर है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्रोमेटिन जिसमें गहरी धारियां होती हैं और जो अधिक घना भरा होता है उसे क्या कहा जाता है? जो साइंस स्ट्रीम के स्टूडेंट होंगे, क्रोमोसोम्स वगैरह पढ़े हैं तो जान रहे होंगे गुणसूत्र जिसे हिंदी में कहते हैं, और जो अदर स्ट्रीम के हैं तो ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं, जितना हम बताते चले उतना आप लोग पढ़ लीजिए। तो ऑप्शन यहाँ पर हमारा सी सही हो जाता है, हेट्रोक्रोमेटिन। ऑप्शन सी सही होता है, हेट्रोक्रोमेटिन। हेट्रोक्रोमेटिन, क्रोमेटिन ऐसा क्रोमेटिन जिसमें गहरी धारियाँ होती हैं, जो अधिक घना भरा होता है, उसे हम हेट्रोक्रोमेटिन कहते हैं। हेट्रोक्रोमेटिन को आप क्रोमोसोमल सेगमेंट के रूप में परिभाषित कर सकते हैं। अच्छा, हेट्रोक्रोमेटिन यूक्रोमेटिन का अपोजिट होता है, इसके विपरीत कार्य करता है। यह डीएनए और आरएनए पॉलीमरेज को डीएनए तक पहुंचाने में रुकावट उत्पन्न करता है। ये ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम चलेंगे। जब अपोजिट कार्य कर रहा है तो उसका क्या कार्य है आप समझ सकते हैं दूसरे वाले का। अगला क्वेश्चन है, कौन सा खनिज मांसपेशियों और तंत्रिका तंत्र को सक्रिय और नियंत्रित करता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मांसपेशियों और तंत्रिका तंत्र को सक्रिय और नियंत्रित करने का कार्य कौन सा खनिज करता है? जिंक, लोहा, फास्फोरस या मैग्नीशियम?
ऑप्शन हमारा डी सही हो जाता है, मैग्नीशियम। मैग्नीशियम मांसपेशियों और तंत्रिका तंत्र को एक्टिव और नियंत्रित करता है। ये मानव शरीर में पाए जाने वाले पांच प्रमुख रासायनिक तत्वों में से एक है और ये मानव शरीर की जैविक क्रियाओं में भी सहयोग करता है। इसका मुख्य स्रोत क्या है? पत्तेदार सब्जियां हैं, केला है, शलजम है, बादाम है, काजू है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, कार्डियोलॉजी में दिल की धड़कन का अध्ययन करने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन यहाँ पर हमारा बी सही हो जाता है, कैथोड रे ऑसिलोस्कोप। ध्यान दीजिएगा, हृदय से संबंधित विकारों को जांचने और उसमें सुधार करने के लिए जो संबंधित प्रक्रिया होती है इसे हम कहते हैं कार्डियोलॉजी। तो हृदय रोगों के डॉक्टरों को कार्डियोलॉजिस्ट कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कार्डियोलॉजिस्ट कहा जाता है। और कार्डियोलॉजी में हृदय की धड़कन का अध्ययन करने के लिए कैथोड रे ऑसिलोस्कोप का प्रयोग किया जाता है। परमाणु कार्डियोलॉजी में रेडियोधर्मी उपकरणों का प्रयोग किया जाता है। इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ नामक उपकरण द्वारा हृदय की धड़कन के दौरान वैद्युत परिवर्तन रिकॉर्ड किया जा सकता है और इस ग्राफीय रिकॉर्ड को इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ अथवा ईसीजी कहते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आज के क्वेश्चन हो जाते हैं कंप्लीट कर लेते हैं एक बार जल्दी से फटाफट से सुपरफास्ट रिवीजन। क्वेश्चन है, मानव शरीर में श्रोणी कंकाल का आकार क्या होता है? विकल्प यहाँ पर आपका बी सही हो जाता है, त्रिकोण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रोमेटिन जिसमें गहरी धारियां होती हैं और जो अधिक घना भरा होता है उसे हम क्या कहते हैं? उसे कहते हैं हेट्रोक्रोमेटिन। ऑप्शन सी सही होता है। नेक्स्ट है, कौन सा खनिज मांसपेशियों और तंत्रिका तंत्र को सक्रिय और नियंत्रित करता है? तो विकल्प आपका डी सही हो जाता है, मैग्नीशियम। नेक्स्ट है, कार्डियोलॉजी में दिल की धड़कन का अध्ययन करने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? तो विकल्प आपका यहाँ पर बी सही हो जाता है, cathode ray oscilloscope, option B सही हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन है, मानव शरीर का कौन सा अंग इंसुलिन पैदा करता है? तो विकल्प आपका यहाँ पर बी सही हो जाता है, अग्नाशय। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा अंग अप्रयुक्त या क्षतिग्रस्त बिंबाणु को हटाने में सक्षम है? तो ऑप्शन यहाँ पर हमारा सी सही हो जाता है, तिल्ली। नेक्स्ट है, महाधमनी फिल इन द ब्लैंक के शीर्ष पर शुरू होती है। ऑप्शन यहाँ पर कौन सा सही होगा? ऑप्शन यहाँ पर हमारा बी सही हो जाता है, बायां निलय। फिल इन द ब्लैंक ने अधिग्रहित चरित्र की विरासत के सिद्धांत को प्रतिपादित किया, किसने? ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही हो जाता है option A, Jean Baptiste Lamarck ने। नेक्स्ट है, पेड़ पौधों में निषेचन के बाद अंडाशय में अंडाशय किसमें परिवर्तित होता है? तो अंडाशय ऑप्शन आपका डी सही हो जाता है, फल में परिवर्तित हो जाता है, पूरा फल बन जाता है अंडाशय और अंदर का जो बीजांड होता है वो किसमें बदलता है? बीज में बदल जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम आएंगे, पौधों में पानी और पोषक तत्वों के परिवहन के लिए संवहनी ऊतक को हम क्या कहते हैं? इसे हम कहेंगे सी, जाइलम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित विकल्पों में से पुनरुत्पादक बीज उत्पादक पौधे का नाम आपको बताना है, तो विकल्प आपका सी सही हो जाता है, आलू। अगला क्वेश्चन है, खून में कुछ कोशिकाओं की उपस्थिति के कारण रक्त के थक्के का गठन होता है, इन कोशिकाओं को क्या कहा जाता है? ऑप्शन यहाँ पर डी सही होता है, थ्रोम्बोसाइट्स या प्लेटलेट्स कहते हैं। नेक्स्ट है, जीवित प्राणियों में निषेचन के दौरान नर और मादा गैमेट का संलयन एक कोशिका बनाने के लिए होता है, जिसे कहा जाता है, क्या कहते हैं? ऑप्शन ए सही होता है, जायगोट या युग्मनज कहते हैं। नेक्स्ट है, आराम करने वाले व्यक्ति की नाड़ी की दर आमतौर पर प्रति मिनट कितने धड़कन के बीच होती है? ऑप्शन बी हमारा सही होता है, साठ और पचहत्तर के बीच। नेक्स्ट है, एक वयस्क इंसान सामान्य रूप से 24 घंटे में लगभग एक से कितने लीटर मूत्र विसर्जित करता है? 24 घंटे में एक से कितने लीटर मूत्र का विसर्जन करता है? ये ऑप्शन यहाँ पर हमारा डी सही हो जाता है। लगभग हमने बताया था आपको एक दशमलव पाँच से एक दशमलव आठ लीटर, डेढ़ लीटर से लेकर के एक दशमलव आठ लीटर तक। क्वेश्चन है, उन्नीस सौ तिरालीस में विटामिन के के आविष्कार के लिए फिल इन द ब्लैंक को नोबेल पुरस्कार दिया गया। ऑप्शन यहाँ पर हमारा बी सही हो जाता है, ऑप्शन बी सही हो जाता है, डोइजी एंड डैम। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आज के जितने भी क्वेश्चन थे उनको हम लोगों ने पूरा कंप्लीट कर लिया और साथ साथ में कर लिया सुपर फास्ट रिवीजन। चलते हैं आज के सवाल की तरफ। आज का सवाल आप सभी के लिए, आज का सवाल आप सभी के लिए है बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। मानव शरीर का कौन सा अंग इंसुलिन पैदा करता है? यकृत, अग्नाशय, तिल्ली या पित्ताशय? ऑप्शन कौन सा सही होगा आप लोग कमेंट सेक्शन में डिटेल में बताएंगे, जितना भी आप लोगों को पता हो। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का कलेक्शन आप लोगों ने देखा तो कैसे लगे हमेशा की तरह ज़रूर बताइएगा, और आप लोग अपने दोस्तों में इस लिंक को, इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा, ठीक है। तो इसी के साथ ही मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए good bye and take care, thank you so much, love you all, bye bye and take care, जय हिंद।